लोगों को सिर्फ लगता है कि Stock Market आम आदमी के बस की बात नहीं है और ये कॉम्प्लिकेटेड शब्द डाले जाते हैं जिससे लोग कभी समझ ना पाए। तो आपके लिए कंपलसरी है कि आपको पैसे कमाने हैं एक सर्टेन एज के बाद। आज आप लोगों की जॉब लग जाती है, पैसा कमाना शुरू कर देते हैं, बट पैसा बचता ही नहीं है। आप लोग ना जरा Calculator खोल लो और कैलकुलेट कर लो। बत्तीसवें बॉक्स तक पहुंचते हुए राजा का खजाना खत्म हो जाता है। मैं चाहता हूं ना आपका Calculator भी ना थक जाए कैलकुलेशन करते करते, आप मल्टीप्लाई तो करो। Stock Market, जब भी हम लोग Stock Market का नाम सुनते हैं, कई सारे लोगों को ऐसा नहीं लगता कि ये जो फील्ड है Stock Market, ये कुछ सिलेक्टेड लोगों के लिए है, कुछ ऐसे लोग जिन्हें Finance के अंदर एक्सपर्टीज है, ये Stock Market उन लोगों के लिए है। अगर आपको ऐसा लगता है भाई Stock Market के अंदर पैसा कमाना सिर्फ चार्टेड अकाउंटेंट्स के बस की बात है, या फिर कंपनी सेक्रेटरीज के बस की बात है, या किसी ने अकाउंट्स के अंदर degree ली हुई उसके बस की बात है, तो एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा। मेरा नाम Pushkar Raj Thakur है और ना ही मेरी पढ़ाई education Stock Market के अंदर है, Finance के अंदर है, ना ही मेरे फैमिली का दूर दूर तक Finance से कुछ लेना देना है। ऑल दो पापा के पास पैसे ज्यादा होते नहीं थे तो Finance में हम लोग थोड़े नॉर्मली थे, बट ऑल दो आप समझिए, एक ऐसा इंसान जिसने, मैं ये भी नहीं बोलूंगा कि मैंने जीरो से शुरुआत करी, आप लोगों ने मेरी स्टोरी पहले भी सुनी होगी कि I started from minus, but although आज जो मेरे फाइनेंसेस है वो बहुत अच्छे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि मैं एक अच्छी जिंदगी जी रहा हूं। और आज हम जो समझने वाले हैं ना, वो ये समझने वाले हैं जो हमारा खुद का मिशन है। मेरा मिशन है कि इंडिया के अंदर ना एक फाइनेंशियल रेवोल्यूशन शुरू किया जाए। अब इस फाइनेंशियल रेवोल्यूशन का मतलब क्या है, हम चाहते हैं कि इंडिया के अंदर लोग ना फाइनेंशियली एजुकेटेड हो जाए। अब ये बोलना तो बड़ा आसान है, फाइनेंशियली एजुकेटेड हो जाओ, इसका मतलब क्या है? फाइनेंशियल education की डेफिनेशन होती है कि अगर आपको पैसे कमाने आते हैं, पैसों को Manage करना आता है और पैसे को Grow करना आता है। तीन चीजें बोली मैंने, पैसा कमाना, पैसे को Manage करना और पैसे को Grow करना। अगर ये तीन चीजें आती हैं तो आप फाइनेंशियली एजुकेटेड हो। अब आप अपने आप से सवाल ये पूछिए, क्या आपको आज पैसे कमाने आते हैं? उसके लिए आपको कम से कम एक स्किल चाहिए जो मनी मेकिंग स्किल हो। अब इंडियन एजुकेशन सिस्टम की बात करें तो मनी मेकिंग स्किल की कोई बात नहीं की जाती। पहली बात तो स्किल्स की ही नहीं बात की जाती, सिर्फ एकेडमिक्स, मतलब सिर्फ मार्क्स लेकर आओ। बट आप सोचिए, आप मैथमेटिक्स में बहुत अच्छे हैं, आप बायोलॉजी में बहुत अच्छे हैं, बट क्या ये आपको पैसा कमा के दे देगी? सिंपल एक चीज, आपको मार्क्स बहुत अच्छे आ गए, इसका मतलब ये नहीं कि आप लाइफ में बहुत अच्छा करने वाले हो। सो आपको स्किल्स चाहिए होती है लाइफ में। वो स्किल्स के ऊपर पहली बात तो हमारे इंडियन एजुकेशन सिस्टम में बात नहीं होती, और जो बची कुछ स्किल डेवलपमेंट पे आज की डेट में काम होना शुरू भी हुआ है। आप ये बताइए मनी मेकिंग स्किल के ऊपर कौन बात करता है? भाई पैसे कैसे आएंगे? अगर आप इंडिया के अंदर आज एक लड़के हो तो आपके लिए कंपलसरी है कि आपको पैसे कमाने हैं एक सर्टेन एज के बाद। आज आपके पेरेंट्स बोलेंगे सिर्फ पढ़ाई करो, पढ़ाई पे फोकस करो, पर जब आप एक सर्टेन एज क्रॉस कर लेते हो, आपको सब बोलते हैं, सोसाइटी बोलती है भाई क्या काम कर रहा है, कितने पैसे कमा रहा है। कहीं शादी के लिए रिश्ता आएगा तो आपसे क्या पूछा जाएगा, भाई लड़का कितने पैसे कमाता है।
और अगर आप पैसे ही नहीं कमाते होगे, it is a challenge. So this is very first problem कि लोगों को पैसा कमाना नहीं आता, जिसके लिए उन्हें मनी मेकिंग स्किल चाहिए। अब पैसा कमाने के बाद हम जब बात करते हैं, चलिए आप लोगों की जॉब लग जाती है, पैसा कमाना शुरू कर देते हैं, बट पैसा बचता ही नहीं है। जब पैसा बचता ही नहीं है तो इंसान क्या देखता है, पांच साल के पहले जहां पे शुरू किया था, पांच साल के बाद भी वही लाइफ चल रही है। ऑल दो क्रेडिट कार्ड के ऊपर ईएमआई शुरू हो गई है और वही नहीं दी जा रही। सो लोगों को पैसे का मैनेजमेंट भी नहीं आता। तो पैसा अगर आपके पास आएगा और वो ठहरेगा नहीं, वो रुकेगा नहीं, वो मैनेज नहीं होगा, तो आपकी जिंदगी में कुछ भी इंप्रूवमेंट नहीं आनी। और तीसरी चीज आती है पैसे को Grow करना। अब पैसे को Grow करना मतलब हमारा जो पैसा है अगर हम सिर्फ सेव करके रखेंगे, आप तिजोरी में डाल के रख दो, वो बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा। भाई एक इन्फ्लेशन नाम की, महंगाई नाम का दीमक होता है जो पैसे को हर दिन खा रहा है। आप चेक कर सकते हो आज जो पेट्रोल के प्राइस हैं और पांच साल पहले जो थे, कुछ बदले हैं क्या? क्या सोने का भाव चेंज हुआ है? आप कहोगे बिल्कुल हुआ है। अगर हर चीज के दाम बढ़ते जा रहे हैं तो अगर आपने दस हजार रुपए पांच साल पहले तिजोरी में डाले थे, उससे जितना सोना आता क्या उतना सोना आ जाएगा? नहीं आएगा उतना गोल्ड। उतना पेट्रोल आएगा? नहीं आएगा। उतनी सब्जी आएंगी? नहीं आएंगी। तो इसका मतलब क्या है, पैसे ने अपनी परचेजिंग पावर को लूज कर दिया और पैसा अपनी परचेजिंग पावर हर दिन लूज करता जा रहा है। तो अगर आप पैसे को Manage करना भी सीख जाते हो तो पैसे को Grow करना सीखना हमें जरूरी है। और मैं एक बड़ा सिंपल सा शब्द बोलता हूं, पैसे को डबल करना सीखना जरूरी है। अब डबल करने का मतलब ये नहीं इक्कीस दिन में पैसा डबल, इसका मतलब ये है you need to understand rule of 72। Rule of 72 क्या होता है, आपको आपके पैसे पर जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, जितने भी परसेंटेज से आपका पैसा बढ़ रहा है, आप 72 से डिवाइड कर दो। एग्जाम्पल के लिए आप कहते हो जी मुझे 12% की ब्याज मिल रही है, 12% का रेट ऑफ इंटरेस्ट आ रहा है। तो अगर आपको 12% का रेट ऑफ इंटरेस्ट आ रहा है, एग्जाम्पल आपने किसी म्यूचुअल फंड में पैसा डाल दिया, ऑल्दो हो सकता है बहुत सारे लोगों को पता भी ना हो कि आज म्यूचुअल फंड क्या होता है, पर मैंने बोला ना, लोगों को सिर्फ लगता है कि Stock Market आम आदमी के बस की बात नहीं है, और ये कॉम्प्लिकेटेड शब्द डाले जाते हैं जिससे लोग कभी समझ ना पाए। आप पैसा लूज करते रहो, मैं इसके ऊपर बात करूंगा। तो मैं ये बताना चाहता हूं कि अगर 12% का आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है तो 72 से डिवाइड कर दो, तो 72 डिवाइड बाय 12 6 आ गया, तो 6 साल में पैसा डबल होगा। अगर आप इसे 24 कर देते हो तो 3 साल में पैसा डबल होगा। हमारा काम क्या है, अगर हमारे पास पैसा बचता है, आज आपके पास पचास हजार बचता है, लाख बचता है, 10 लाख बचता है, अगर आपने उसे डबल करना सीख लिया तो आप Compounding को समझ जाओगे। अब ये जो शब्द मैं बोल रहा हूं आपको लग रहा होगा Compounding अब कहां से आ गया, क्योंकि मैं एक इस वीडियो में इस जोश Talks से ना आपके अंदर एक जोश तो भरना चाहता हूं कि कम से कम आज आप एक डिसीजन लो फाइनेंशियली एजुकेटेड होने का, क्योंकि तीन ही चीजें सीखनी है, पैसा कमाना, पैसे को Manage करना और पैसे को Grow करना। सो ये Compounding क्या होता है, मैं आपको एक ना बहुत छोटी सी स्टोरी सुनाऊंगा और आप जिंदगी में Compounding को भूलोगे नहीं। और मैं ये भी बता रहा हूं आप इसे अपने फेवर में यूज करने वाले हो, क्योंकि ज्यादातर लोग Compounding को अपने अगेंस्ट में यूज करते हैं। तो फेवर में कैसे यूज करते हैं भाई, बहुत समय पहले की बात है, एक आदमी बहुत गरीब होता है बट उसे कविता सुनाना बहुत अच्छा आता है, तो वो कविता सुनाने ना राजा के महल में पहुंच जाता है। तो राजा के महल में पहुंच के राजा को कविता सुनाता है, राजा इंप्रेस हो जाता है। राजा कहता है मजा आ गया कविता सुन के, मांगो क्या मांगते हो। तो उसे लगता है कि गरीब आदमी क्या ही मांग लेगा। तो वो जो गरीब आदमी होता है ना, वो गरीब तो होता है बट वो इंटेलिजेंट बहुत होता है। आप इतने बड़े महान राजा हो, मुझे आपसे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, आप एक शतरंज मंगवा दीजिए और शतरंज के ऊपर मैं कुछ मांगूंगा। तो कहता है शतरंज हाजिर की जाए, शतरंज हाजिर हो जाती है। तो कहता है महाराज आप इतने महान राजा हो, इतना पैसा आपके पास, मुझे तो बस आप एक सोने की मुद्रा इस शतरंज के एक खाने पे रख दीजिए, मतलब एक बॉक्स के अंदर एक गोल्ड कॉइन रख दीजिए और हर गोल्ड कॉइन के हिसाब से, मतलब हर बॉक्स के हिसाब से गोल्ड कॉइन को डबल करते जाइए। मतलब इसके अंदर कितनी बॉक्सेस हैं महाराज? महाराज देखते हैं अरे ये तो छोटी सी शतरंज है। तो अगर एक बॉक्स के अंदर एक गोल्ड कॉइन रखेंगे तो दूसरे में कितने रख देंगे, दो रख देंगे, चार रख देंगे। तो राजा को लगता है कि चल सौ दो सौ गोल्ड कॉइन ले भी जाएगा, क्या फर्क पड़ता है हमारे राजकोष पे। पर एक बात बताऊं, आप लोग ना जरा Calculator खोलो और कैलकुलेट करना, बत्तीसवें बॉक्स तक पहुंचते हुए राजा का खजाना खत्म हो जाता है, राजा उस इंसान के पैरों में गिर जाता है। अब मैं इसकी कैलकुलेशन आपको अभी नहीं दे रहा क्योंकि मैं चाहता हूं ना आपका Calculator भी ना थक जाए कैलकुलेशन करते करते, आप मल्टीप्लाई तो करो। Compounding का मतलब होता है आप जब पैसा इन्वेस्ट करते हो उस पर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कुछ मिलता है, मतलब आपको ब्याज मिलती है और उस ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलती है। एग्जाम्पल, किसी ने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया और उसे एक साल का दस परसेंट मिला, तो आपको एक साल के बाद कितना पैसा हो जाएगा, एक लाख दस हजार रुपए। तो अगले साल एक लाख पे ब्याज नहीं मिलेगा, एक लाख दस हजार पे ब्याज मिलेगा। और जब ऐसा बढ़ता जाता है ना तो इसे Compounding बोलते हैं। अब अगर आपने Compounding को समझ लिया है तो अब बात आती है कि पैसे को डबल करने के इंस्ट्रूमेंट्स कहाँ हैं, कहाँ इन्वेस्ट करें। बैंक में पैसा रखें, अगर आप बैंक में रखोगे तो क्या होगा, सेविंग अकाउंट में रखोगे चार परसेंट पांच परसेंट का आपको वहां पे इंटरेस्ट दे भी देंगे, बट महंगाई क्या चार पांच परसेंट से बढ़ रही है। मैं आपको एक कैलकुलेशन देता हूं, जितना आपको एफडी पर रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है ना, लगभग उतने परसेंट से महंगाई बढ़ रही होती है। मतलब एफडी में पैसा रखने से पैसा बढ़ता ही नहीं है। कम से कम अगर आप देखोगे नौ परसेंट एफडी में मिल रहा है, बहुत बढ़िया है, तो भैया नौ परसेंट के आसपास ही हो सकता है आठ परसेंट के आसपास महंगाई बढ़ रही हो। एक परसेंट मिल भी जाएगा तो क्या उखाड़ लेंगे हम, कुछ नहीं होगा, पैसा नहीं बढ़ेगा। So we have to understand कि जब हम एफडी में पैसा रखते हैं तो बैंक क्या करता है उस पैसे का, थोड़ा सा डीप जाना पड़ेगा। सो बैंक क्या करता है, उस पैसे को किसी और को लोन पर देता है। ऑल दो जब आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हो या ये जितने बड़े बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिनके पास आप सबका पैसा आ जाता है, वो पैसा लगाते हैं हिस्सेदारी खरीदने में। अब ये हिस्सेदारी खरीदना क्या होता है, इसे बोलते हैं शेयर्स खरीदना। जब आप किसी कंपनी के शेयर्स खरीदते हो, आप उस कंपनी के अंदर हिस्सेदार बन जाते हो, पार्टनर बन जाते हो। और अगर कंपनी Grow करेगी तो आप भी Grow करोगे। अच्छा, टाटा की गाड़ियां बिक रही हैं क्या, मारुति की गाड़ियां बिक रही हैं क्या? बिक रही हैं। अगर ये बिकती रहेंगी तो कंपनी प्रॉफिट कमाती रहेंगी और प्रॉफिट कमाती रहेंगी तो ये प्रॉफिट आप भी कमा सकते हो। आज मैं आपको बड़े संक्षिप्त शब्दों में बोलूंगा कि आप लोगों को ना एक चीज समझनी है कि पैसे कमाने पर सबका हक है।
आपको ये नहीं सोचना कि यार मेरे तो किसी खानदान में किसी ने लाखों करोड़ों रुपए नहीं कमाए तो शायद मैं भी नहीं कमा पाऊंगा। अपने अंदर एक बिलीफ लेकर आना है कि यार मैं कर सकता हूं। मैं एक शब्द बोलता हूं, ये सेंटेंस आप अपने लिए लिख सकते हो कि यार आज ही तो नहीं है। आज आपको जो घर चाहिए, आज आपको जो बैंक बैलेंस चाहिए, इनफैक्ट जो आज आपको लड़की चाहिए, आज ही तो नहीं है आपके साथ। बट आपकी परिस्थितियां बदल सकती हैं अगर आज आपकी मानसिकता बदल जाए। अभी तक हमारे इंडियन सिस्टम के अंदर ना, अपने अपनी फैमिलीज में देखो, पैसे के ऊपर बात करने को ना टैबू समझते हैं। मेरी दादी आज तक बोलती है पैसा सारी फसाद की जड़ है, पैसा आता है तो बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। और मैं आपको बता रहा हूं, मेरी दादी ने कभी एक अमीर जिंदगी नहीं जी, क्योंकि उनका पैसे को लेकर बिलीफ सिस्टम गलत था। आज हमें सबसे पहले इंडिया के अंदर घर घर जाके, और कहां पे कैसे पहुंचेंगे हम घर घर? भाई आज जोश Talks सुन तो रहे हो, पहुंच तो रहे हम घर घर। हमें लोगों की मानसिकता बदलनी है। भाई तू अमीर बन सकता है, यकीन तो कर। आज एक बिलीफ से शुरुआत होती है। एक इंसान ये सोच ले भाई माउंट एवरेस्ट है, कौन चढ़ेगा इसे, बट कोई तो चढ़ता है ना। जो सोच लेता चढ़ना है वो चढ़ जाता है, क्योंकि पहले आप यहां पर चढ़ते हो फिर आप वहां पर चढ़ते हो। आप पहले अपने माइंडसेट से अमीर बनते हो, फिर आपका बैंक बैलेंस बोलता है कि आप अमीर बन चुके हो, आपकी आईटीआर बोलती है आप अमीर बन चुके हो। बट यार आज नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि कभी नहीं होगा। You have to develop this belief system. So being a non finance guy, मैं सारी Finance की बातें कर रहा हूं आज, क्योंकि मैंने अपने फाइनेंसेस सुधार लिए हैं सिंपल चीजों पर काम करके। अब वो सिंपल चीजें आपके लिए आज क्या है? सबसे पहले आपका एक राइट बिलीफ सिस्टम होना। दूसरी चीज, हमने तीन चीजों के ऊपर बात करी थी, पैसे को कमाना, पैसे को Manage करना, पैसे को Grow करना। ये तीन चीजें आपको सीखनी है। एक मनी मेकिंग स्किल आपके पास होनी चाहिए। लोग Share Market की बात करते हैं, वो सोचते हैं भाई Share Market जुआ है। मैं कहता हूं जुआ तब तक है जब तक आप इसे समझते नहीं हो। जिस फील्ड को आप समझने लग जाते हो वहां पे रिस्क कम हो जाता है। लोग कहते हैं रिस्की है, रिस्क है तो इश्क है। भाई रिस्क सिर्फ तब तक है जब तक आप समझते नहीं हो आप क्या कर रहे हो। मेरे लिए स्विमिंग करना बहुत बड़ा रिस्क है, मुझे आती नहीं। अगर मुझे आती है तो रिस्क नहीं है। आप समझ रहे हो, आपको स्विमिंग करना आता है, आपको रिस्क लगेगा नहीं यार, आप तैर लोगे। बट जिसे नहीं आती वो तो डूब जाएगा बेचारा, मर जाएगा। So if you know something there is no risk. So जो लोग बोलते हैं रिस्क है, रिस्क उनके लिए जिन्हें पता नहीं वो क्या कर रहे हैं। सो थोड़ा टाइम लगा दो। कोई अपनी माँ की कोख से सीख कर आता है क्या? कोई भी सीख कर आता है क्या? कोई रॉकेट साइंटिस्ट भी बनता है तो क्या माँ की कोख में सीखता है कि वो रॉकेट कैसे बनाने हैं? नहीं ना, सब यहीं पे आके सीखते हैं। तो अगर पैसा कमाने की बात करते हैं तो क्या यहाँ पे सीखा नहीं जा सकता? अच्छा एक बात बताओ, अगर आपको इंजीनियर बनना है तो आपको क्या पढ़ाई करनी पड़ेगी? आपको क्या इंजीनियरिंग करनी पड़ेगी? अगर आपको डॉक्टर बनना है तो आपको मेडिकल साइंस की पढ़ाई करनी पड़ेगी, एमबीबीएस करना पड़ेगा। अमीर बनना है तो आपको समझना पड़ेगा पैसा कैसे आता है। और मैंने आपको सिंपल तीन चीजों के ऊपर फोकस करने के लिए बोला है। ये लगती सिंपल है। See, money making is simple but it is not easy. Why it is not easy? Because इसमें डिसिप्लिन चाहिए, इसमें पेशेंस चाहिए। वॉरेन बफे बोलते हैं कि Stock Market में पैसा आता है पेशेंट लोगों के पास, इंपेशेंट लोगों से। सो, जो इंपेशेंट होते हैं ना, जिन्हें रातों रात अमीर बनना होता है, उनके लिए Stock Market नहीं है, उनके लिए ये फाइनेंस वर्ल्ड ही नहीं है। बट अगर आपके पास पेशेंस है, धैर्य है, आप पैसा बना सकते हो। सो, आज इस जोश Talks से सिर्फ एक ही जोश आपके अंदर भरना चाहूंगा कि आज ये ठान लो यार, अपनी परिस्थितियां हमें चेंज करनी है, क्योंकि अगर दिशा सही हो जाती है ना तो दशा सही हो जाती है। If your direction is right, your conditions will improve. But आज वो राइट डायरेक्शन क्या है? राइट डायरेक्शन है सीखना, अपने आप को बदलना और ये ठान लेना हाँ मैं कर सकता हूँ। With this we end up this Josh Talk and will see you next time.
अगर आप इस टॉक के एंड तक पहुंच चुके हैं तो मैं आपको जोश Talks का एक दूसरा रूप भी दिखाना चाहता हूं, जिससे मैं काफ़ी देर से जुड़ा हुआ हूं और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है कि वो क्या कर रहे हैं। जोश Talks ने एक नया ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है जोश स्किल्स। अब वो नया नहीं रहा, काफ़ी टाइम से है, लाखों लोग उसको अब यूज़ करते हैं। और जोश स्किल्स पे आप अपनी ज़िंदगी के लिए कोर्सेज ढूंढ सकते हैं। वो कोर्स नहीं जो आपको physics, chemistry, commerce, business studies पढ़ाएंगे, वो कोर्सेज जो आपकी ज़िंदगी में आपको कैसे जीना चाहिए वो सिखाएंगे। मैंने खुद जो स्किल्स पे बहुत सारे कोर्सेज बनाए हैं, पब्लिक स्पीकिंग पे, इमोशनल क्राइसिस कैसे हैंडल किया जाए, अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप की जाए। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। आज ही डाउनलोड करें जोश स्किल्स का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं।